हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब वेलकम टू आज चैनल ट्रैवलो पीडिया दोस्तों भारत देश पूरे विश्व में अपने सम्रिध इतिहास, संस्कृति, अमूल इधरोहर, कला, सौंदर और लाज जवाब खाने के लिए प्रसिद्ध है यह दो आपको किसी भी शहर में शांदार एतिहासिक इमारतें देखने को मिल जाएंगी, तो किसी शहर में आपको प्राचीन मंदिर मिल जाएंगे, तो कहीं का खाना बड़ा स्वादिष्ट होता है, तो किसी शहर में गूमने की जगर धेर सारी होती है लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि इन सभी चीजों का आनन सिर्फ एक ही जगह रहकर लेना हो तो आप कौन सी जगह जाना पसंद करेंगे तो शायद आपका जवाब भी दक्षण भारत का ही कोई राजे होगा क्यों सही काना मैंने दोस्तों हम जिस राजे की बात कर रहे हैं वो अपनी सुन्दर्धा से यहां आने वारे सभी परिटकों का दिल जीत लेता है और इसे भारत की कल्चुर कापिटल भी कहा जाता है इस राजे में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा बीच भी मौजूद है दोस्तों हम बात कर रहे हैं भारत के दक्षण तरट परिस्ते तमिल लाडु राजे के बारे में आपने आज तक तमिल लाडु के बारे में काफी कुछ सुना और पढ़ा भी होगा लेकिन आज हम आपको इस राजे के बारे में कई ऐसी बाते बताएंगे जिनने जानने के बाद आप तुरण फटा-फट अपना बैक पैक करके न तमिल लाडु के टिकेट कराने में बिजी हो जाओगे जी हाँ हलाकि अभी के लिए हम आपको तमिल लाडु की एक फ्री सैर करा देते हैं से बड़ा राज है जिसका शेत्रफल एक लाख तीस अजार अठावन वर्ग किलोमेटर है वर्तमान में तमिल लाडु की जनसंख्या आठ दशमलाव दो पांच करोड के आसपास है और ये देश का सात्वा सबसे घनी आबादी वाला राज है राज में औस तन प्रतेक वर्ग किलोमेटर में यहां 555 लोग रहते हैं तमिल लाडु में कुल 37 जिले हैं और सभी जिलों की ना अपनी अलगी पहचान है तमिल लाडु की सुन्दर्ता देखकर किसी दी सेलानी का मन यहां से वापस जाने का नहीं करता है यहां आप समुद्री धटों पर खुल कर मौज मस्ती कर सकते हैं और यहां के पहाडों पर जाकर प्रकरती की गोद में कुछ पल सुकून के व्यतीत कर सकते हैं और दोस्तो पहाडों पर बहते जर्नों की सुन्दर्ता को आय है है शब्दों में बयान करपाना संभाव ही नहीं है यार वो तो बस देखो और बस देखते रहो दोस्तो तमिल नाडू में आपको शाकाहारी और मांसाहारी दोनों तरह का भोजन बहुत ही लाजबा मिलेगा यहां के खाने में ना चावल तो जरूर शामिल रहता ही रहता है यार दक्षुन भारत अपने साउथ इंडियन फूट के लिए भी प्रसिद्ध है अगर आपको ब अधिक बोली जाने वाली भाषा तमिल है तमिल भाषा विश्व की सबसे प्राचीन लिपी बद्ध भाषाओं में से एक है जिसका उलेख 2000 साल पुराने अभिलेखों में भी मिलता है तमिल भाषा तमिल नाडू के अलावा सिंगापूर और श्रिलंका की आधिकारिक भाष राज को होई थी राजी की राजधानी चिन्नई है जो भारत का चोथा सबसे बड़ा शहर माना जाता है चिन्नई तमिल नाडू की राजधानी होने के साथ इसाथ राजी का सबसे प्रमुख शहर भी है इस शहर में आपको दिन में तो बेहदी शांती देखने को मिलेगी ल Automobile Hub के नाम से मशूर चिननई का ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी काफी अच्छा है। इस शहर में मेट्रो रेल भी तोड़ती हैं जिससे रोजाना लाखों लोग सफर करते हैं। IIT मजरास का नाम तो आप सभी ने सुनाई होगा जो भारत के बेस्ट एजुकेशन सेंटर्स में से एक है। इसके लावा IPL में भी चिननई की टीम चिननई सूपर किंस की धूम रहती है यार। और धोनी को चिननई के लोग बहुत ही प्यार करते हैं। जब भी चिननई में को पश्बूत अर्थ विवस्था वाला राज्य है। इसकी वर्त्रमान में GDP 325 बिलियन डॉलर्स की लगभग है। तमिल नाड़ो में हर वर्ष जनवरी के मध्य में पोंगल का तेवहार मनाया जाता है। ये फसनों की कटाई से जुड़ा एक उत्सव होता है। ये तेवहार अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग नामों से सेलिब्रेट किया जाता है। पंजाब और उत्तर भारत में इसे लोहोडी के नाम से मनाते हैं तो वहीं गुजरात, महराष्ट और करनाटक में इस तेवहार को मकर संकरांती का नाम दिया गया है। पोंगल के यवसर पर तमिलाडो में जली कट्टू खेल का आयोजन भी किया जाता है, जुसमें बैलों को आपस में लडाया जाता है। हाला कि पिछले कुछ सालों के दोरान इस खेल पर थोड़ी सकती जारी की गई है। और लोग सरकार से इस खेल पर प्रतिबंद लगाने की बात कर रहें, लेक से गाड़ी मैनुफेक्चर होकर पूरे देश में बेची जारी हैं। बहुत कम लोग जाते हैं कि तमिलाडो में वर्ल्ड बैंक का ओफिस भी मौजूद है। जिया, तमिलाडो को अगर एक क्रिशी प्रधान राज्य कहा जाए तो यार गलत नहीं होगा। यहां बड़ी मा असलों की पैदावार यहां बड़े पैमाने पर की जादी है। चिनई का मरीन बीच दुनिया का दूसरा सबसे लंबा बीच माना जाता है, जिसका तर्ट 12 किलोमेटर से अधिक फैला हुआ है। पहले नंबर पर ब्राजिल के रियो डिजनेरियों में इस दित एक बीच लेकिन मरीन बीच जैसी सुंदरता आपको दुनिया के किसी भी बीच पर देखने को नहीं मिलेगी। आप यहां सुर्योदे और सुर्यास्त का आनन ले सकते हो। आप चाहे फैमिली के साथ आए हो या अपने पार्टनर के साथ ये जगे आपको ज़रूर पसंद आएगी। रियली बुलनाओं मैं। चिन्नई को पहले मदरास के नाम से जाना जाता था लेकिन बाद में चिन्ना पर्टनम के नाम पर इस शहर का नाम चिन्नई कर दिया गया। अंग्रेजों के समय में भी चिन्नई भारत का एक प्रमुख शहर हुआ करता था। जीडिपी पर चिन्न और चमतकारिक मंदर भी आपको कहां मिलेंगे तमिलनाडू में ही देखने को मिलेंगे यार। यहां का रामेश्वरम मंदर सबसे जाधा प्रसिद्ध है। इसी मंदर में विश्व का सबसे लंबा कॉरिडोर मुझूद है। इस मंदर को देखने बड़ी दूर- साइट की सूची में भी शामिल है। इसके अलावा ब्रिहलेश्वर मंदर का नाम भी आपने सुनाई होगा। यह विश्व का पहला मंदर है जो ग्रिनाइट पत्थर से त्यार किया गया था। इस मंदर के ऊपर एक 80 टन का गुंबत बना हुआ है। और यह पूरा गुंब होने की पीशे का कारण है यहां का सम्रद इतिहास। यहां लंबे समय तक राज करने वाले सभी सामराज्यों के दोरान राजाओं ने हिंदू धर्म के प्रचार प्रसार के लिए यहां मंदिरों का निर्मान कराया था। और उस समय के निर्मान कारी की तुलना आज के किसी भी मंदर से नहीं की जा सकती है तमिलनाडू में आपको मंदिरों के अलावा और भी कई दार्शनिक इस्तल देखने को मिल जाएंगे अरिक नार अन्ना जुलोजिकल पार्क देश का पहला पबलिक चुडिया घर था जो अठारा सो पश्पर में खोला गया था मरीन बीच के ब भारत की शान मानी जाने वाली पली केर्ष लेक के पास आपको शांति का आनुवह होगा आपने आज तक कई प्रकार के जरने देखे होंगे लेकिन सिरुवणी जरने जैसी खुबसूरती आपको दुनिया में कहीं भी देखने को नहीं मिलेगी। भालत की सबसे लंबी टॉय ट्रेन की जर्नी का आनंद लेना चाहते हो। तो यार तमिल लाडु के ऊटी शहर में आप ले सकते हो। उटी नील गिरी की पहाडियों में बसा परवती हिल स्टेशन है। ये शहर अपने नैसरकिक सुन्दरता के लिए प्रसिद्ध है। उटी चारो और हरियाली से गिरी हुई है। और इन ही हरे भरे पेडो और सुन्दर पहाडियों की वज़े से उटी की नैचुनल ब्यूटी स सबका मनमुह लेती है। वैसे तो साल भर यहां का मौसम सुहाबना रहता है मगर सर्दियों के दिनों में मौसम बेहद ठंडा हो जाता है। तमिल नाडु के सबसे निशले तर्ट परिस्तित कन्या कुमारी के पास तीन सागरों का महा संगम है। जहां बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और हिंद महा सागर का मिलन होता है। इसे एक त्रिमेणी संगम भी कहा जाता है। ये वही जगह है जहां पर महापुरुष स्वामी विवेका नंजी ने भी ध्यान लगाया था। हर वर्ष 25 लाग से अधिक सैलानी इस संगम का विहंगम दृश्य देखने के ल राज है। इसी राज में भारत की सबसे पहली बुक शॉप इस्वित है जिसका नाम हिगिन बॉथम्स बुक शॉप है। इस किताब घर की स्वापना 1844 में की गई थी। दोस्तों तमिल लाडु भारत का एक मात्र ऐसा राज था जिसके ऊपर प्रतम विश्य दू के दोरान हमला किया गया था। प्रतम विश्य दू में भारत की वैसे तो कोई भूमिका नहीं थी लेकिन बृटन के अधीन होने के कारण जर्मनी, आॉस्ट्रिया और हंगरी की सेना ने यहां पर आकर्मन किया था। अगर आप तमिल लाडु घूमना चाहते हैं तो कम से कम 10-12 दिनो का समय अपने साथ लेकर चलिएगा, इससे जादा दिन हो तो और अच्छी बात है, जितने जादा दिन उतना अधिक रोमांच सीधी बात है, लेकिन कम से कमना 10 दिन का समय तो यहां की सुन्दर्था को देखने के लिए चाहिए ही जाई, भारत के सभी प्रमुक शहरों और ह हवाई अड़ों से चिन्नई या मदुरे के सीधी फ्लाइट मिल जाएगी, यहां तक आप रेल रूट के जरिये भी पहुँच सकते हैं, अगर दक्षण भारत के ही किसी राज्य से आप तमिल नाडू आना चाहते हैं, तो अपनी गाड़ी से भी ट्रेवल करके आप यहां तक पहुँच सकते हैं, तो दोस्तों ये था भारत की संस्कृति से लबालब एक खूबसूरत राज तमिल नाडू, उमीद करते हैं कि आपको यह वीडियो काफी अच्छी लगी होगी, अगर हां तो इसे लाइक और शेर जरूर किजएगा, आपको तमिल नाडू के बारे म हमारी इस वीडियो को देख रहे होंगे, तो वो लोग अपने राजयो के बारे में सबसे अच्छी बात हैं, जरूर बताईए, चलिए दोस्तों, अब आपसे विदा लेते हैं, आज के लिए बस इतना ही, आपसे फिर मिलेंगे एक नई वीडियो और धेर सारी रोचक जानक अगरी इसाद।